हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है शाश्वत चुकला और आप देख रहे हैं ओम ट्रिक्स योटूब चैनल दोस्तों अगर आप क्लास 10 प्लास 12 चाहे वो यूपी बोल्ड हो बिहार बोल्ड हो इन सभी की तयारी करने के लिए हमारे चैनल ओम ट्रिक्स पर आए हो तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबा लेना और अगर आप कुछ एक्स्टर तयारी करना चाहते हो भी बोल्ड परिक्षा के लिए तो और ज्यादा कोर्स आपको हमारे अन अकेडमी पे दिये गए हैं अन अकेडमी का लिंक फॉलो कर लेजिए डिस्क्रिप्शन में दिया गया है सभी लों का करके हमें अन अकेडमी पे फॉलो करें और वहाँ पे पूर्स सभी लों देख ले दोस्तों तो बिला समय कवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ शाश्वत और लेकर के आचुका हूँ आप सभी के लिए क्लास 12 फिजिक्स का एक और वीडियो दोस्तों हिंदी मेडियम वालों के लिए चुमकत्व एवं द्रविये चैप्टर हमारा पिछले वीडियो में भी चल ला था अगर आपने पिछला वीडियो पर तक नहीं देखा है तो आप प्लेइलिस्ट पे जा करके जरूर देख सकते हैं दोस्तों प्लेइलिस्ट में आपको शरुआत से लेकरके आखरी तक के वीडियो जाएंगे और साथी साथे उनके पीडेफ पिडिये रहेंगे हम इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं अगर आप हमाजे चैनल ओम ट्रिक्स पर रहे आए हो तो नीचे देगा लाल वाले बटर से सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा बिल आइकन जरूर दबा लीजेगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो के अपडेट्स आप सभ किये पदार्थू को चुनिये तामबा, सोडियम, पोटेश, प्लैटिनम तथा चांदी 2017 में आला प्रस्न पूछा गया था तो उसमें आपको क्या करना है जो आपका प्रतिचुम्ब किये है और आपका अनुचुम्ब किये हिनमें आपको दो-दो अंतर अलग-अलग लिग प्लैटिनम ये जो हैं ये आपका दो-दो-दो नमबर का प्रस्न है और 2017 में पूछा गया था तो दोनों बहुत अच्छा प्रस्न है इसको अच्छे से टिक लगा लिजेगा और देख लिजेगा पीडिएफ मैंने आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है तो रियाला जो प्रस्न है यानि कि इसी साल ये वाला प्रस्न पूछा गया था दोस्तों दो नमबर का ठीक है चलिए इसका उत्तर लिखते हैं ऐसे पदार्थ जो तीवर प्रबलता के चुम्ब की छेतर में रखने पर छेतर की विपरीत दिशा में आंशिक रूप से चुम्ब की पदार्थ के लाते हैं जैसे कि सोना चांदी हीरा नमक जल और वायू यानि कि कहने का मतलब है आपका जो हमारे ऐसे पदार्थ होते हैं जो हमारी तीवर प्रबलता की चुम्ब की छेतर में रखने पर विपरीत में आंसिक रूप से विपरीत हो जाते हैं उन्हें हम चु किये आपका प्रती चुम्ब किये कहते हैं जैसे कि उसमें आते हैं सोना आता है चांदी आता है हीरा आता है नमक आता है जल आता है और वायू भी आती है और आदी आते हैं ठीक है हम चलते हैं अपने नेश्ट के तरफ ऐसे पदार्थ जाने के अब हम किसका लिखेंगे अब ह चुम्ब की पदार्थ कहलाते हैं जैसे कि हमारा एलूमोनियम, प्लेटिनम, सोडियम, कॉपर क्लोराइड और आकसीजन आधि पदार्थ ऐसे पाए जाते हैं दोस्तों तो यह जो प्रस्न है 2018 की परिक्षा में पूछा गया था दो नमबर का प्रस्न हम चलते हैं अपने नेक् 2017 की यूपी बोल्ड परिक्षा में पूछा गया था किसी सेट में आपका पूछा गया होगा थेक है उत्तर है इसका प्रति चुम्ब की पदार्थों की छड़ों को शक्ति साली चुम्बक के ध्रुवों के बीच स्वतनता पूर्वक लटकाने पर इनकी अक्ष लंबाई च चुम्बक की छेत्र के लंबवा दिशा में हो जाती है जबकि अनुचुम्बक की पदार्थों की छड़ों को शक्ति शाली चुम्बक के ध्रुवों के बीच स्वतनता पूर्वक लटकाने पर इनकी अक्ष लंबाई चुम्बक की छेत्र के दिशा में हो जाती है यही हमार कहलाता है किसी बाहि चुम्ब की छेतर में रखने पर प्रति चुम्ब की पदार्थों का विवहार अन्चुम्ब की पदार्थों के तरह भिन होता है तो यही था हमारा उदारण यह आप लिख दीजेगा ठीक है दो नमबर का कोशन है हम चलते हैं आपको next question के तरफ next है प्रत तो प्रती चुम्ब की पदार्थों में परिणामी चुम्ब की आघूंट सूनने होता है, क्या होता है तो प्रती चुम्ब की पदार्थों में परिणामी चुम्ब की आघूंट जो हता है वो सूनने होता है, क्योंकि इनके परिणामी चुम्ब की आघूंट अशूनने होता ह है क्योंकि इनके परिवानों में प्राया इलेक्टानों के संघ्या विशम होती है बस यही कारण होता है दूस्तों आपका प्रत्रट चुंकियों और अनुचुंबकी पदार्थों के परिणामी चुम्ब की आगून का सूनने से आशुनने में होता है ठीक है चलिए हम चलते हैं नेक्ष्ट के तरफ विद्चुम्बक किसी इस्थाई चुम्बक से किस प्रगार भिन्न होता है ठीक है यह आपको समझाना है 2017 में प्रस न पूछा गया था तो विद्चुम्बक बनाने के ल धारा परवाहित की जाती है धारा परवाहित करने पर परिनालिका के भीतर चुम्बकी छेतर इस्थापित हो जाता है तथा छड के अंदर उपस्तित डोमेनों के घूर्णन द्वारा वह पूर्ण तह चुम्बकी हो जाता है वैदुत चुम्बक को का उपकरण वैदुत घ स्थाई चुमक बनाने के लिए स्टील का प्रयोग किया जाता है क्योंकि स्टील की धारशीलता नर्म लोहे से कम होती है परंदु इसकी निग्राहिता नर्म लोहे के पेक्षा बहुत अधिक होती है स्टील का एक बारशुमकन हो जाने पर सरलता से विचुमकन नहीं होता है तो यह आपका सीधा उतर मैंने आपको बता दिया यह जो प्रसने आपका दो नंबर का प्रसने बहुत महत्यपूर्ण प्रसने दोस्तों यहां तक हमारे एक कुशन कंप्लीट हो जाते हैं आप इनका पीडियाफ जरूर से जरूर डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन से दोस्तों डिस्क्रिप्शन मैंने इसका पीडियाफ दे रखाया आप जाओ और डाउनलोड कर लो दोस्तों तो हम मिलते हैं आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को लाइक कर दीजेगा वीडियो को अपने सबी दोस्तों तक शेयर कर दीजेगा अपने वाटसब फेस्बुक ट्विटर इंस्टाग्राम के जरीए और नए आए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा तो मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाए